हम लोग आध्यात्म के साथ जुड़े हुए हैं, ध्यान के साथ जुड़े हुए हैं, परमात्मा के साथ जुड़े हुए हैं। आप भी कोशिश करते हो उस रास्ते के ऊपर चलने की, लेकिन थोड़ा समाज के ऊपर भी आप लोगों को, हम लोगों को ध्यान देना चाहिए, क्योंकि समाज के बिना आप जी नहीं सकते, चल नहीं सकते, रह नहीं सकते, लेन देन होता रहता है। तो जिस वस्तु की आवश्यकता होती है हमें मदद करनी चाहिए। ऐसा ही एक विषय आता है रक्तदान का, ब्लड डोनेट का। कुछ लोगों को ये भ्रम होता है कि अगर मैंने खून अपना दे दिया तो बहुत कमजोरी छा जाएगी और ये तो कई वर्ष लग जाएंगे पूरा होने में, लेकिन ऐसा नहीं होता। एक स्वस्थ मानव के शरीर में करीब 6 लीटर के आसपास खून होता है, तो उसका जो प्रभाव होता है, अगर आपके शरीर से एक यूनिट निकाल ली खून की, उससे आपके शरीर के ऊपर ज़्यादा कोई ऐसा नहीं कि नुकसान होगा, परेशानी होगी, बल्कि उससे आपको लाभ मिलेगा स्वास्थ्य के, हृदय के ऊपर, शरीर के ऊपर, और जो आपके शरीर के अंदर दिक्कतें पैदा होती हैं उसको, और जो ये नाड़ी तंत्र है इसको, इस प्रकार से आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। इसमें कुछ चीज़ें आपको जो रोग हैं उनका भी पता चल जाएगा, जैसे HIV है और ब्लड कैंसर वगैरह है, और क्योंकि आपके खून को जांच पड़ताल करके और देख करके तालमेल बना करके कि इसको कोई रोग तो नहीं है, इसके अंदर खून कम तो नहीं है, क्या इसका खून इस्तेमाल किया जाता है, और इस प्रकार से बहुत चीज़ें जांच परख करके आपके खून को लिया जाता है। उसका लाभ कितना होता है आपके शरीर को भी, समाज को भी बहुत ज़्यादा लाभ होता है। ये खून आपका हमारे उन सैनिकों के भी काम आता है जो युद्ध में कार्य करते हैं, आपके बॉर्डर के ऊपर पहरा देते हैं, आपकी मदद करते हैं, आपकी सुरक्षा के लिए 24 घंटे खड़े रहते हैं। उन मरीजों के भी काम आता है जिनके पास पैसे नहीं होते, जो पैसे के बिना खून की कमी के कारण तड़प तड़प करके दम तोड़ देते हैं, उनके काम भी आता है। जो एक्सीडेंटल वगैरह के केस हैं, ऐसे लोगों के भी काम आता है जिनको हर रोज़ खून चढ़ाया जाता है, हर रोज़ खून चढ़ाया जाता है, तो वो पूरा नहीं हो पाता। जब हम सब लोग मिल करके ये प्रयास करें कि वर्ष में एक बार तो कम से कम खून, रक्त, ब्लड डोनेट कर देना चाहिए। जब वर्ष में एक बार भी आप करेंगे, वैसे तो शरीर 3 से 4 महीने में, 6 महीने में तैयार हो जाता है, आपके खाने पीने के हिसाब से, बॉडी के हिसाब से मैनेज हो जाता है। ये कोई बड़ा काम नहीं होता। फिर शरीर उतना ही खून तैयार कर देता है। ये एक मशीन है, इसमें सर्कल घूमता रहता है, तैयार होता रहता है। खून रक्त जो होता है वो जितना आप भोजन करते हैं उससे रस निकलता है, और रस से फिर रक्त बनता है, रक्त से मांस, मांस से अस्थि, मज्जा, ये इस प्रकार से इसका सर्कल होता है। जब भोजन से करते रहेंगे करते रहेंगे, खून बढ़ता रहेगा बढ़ता रहेगा बढ़ता रहेगा, तो उस खून के अंदर भी इतना वो खून ज़्यादा, जिसको देसी भाषा में मैं बोलूँ खून गाढ़ा हो जाता है, वो हृदय में, नाड़ी तंत्र में रोकने का काम करने लगता है, जिससे आपके शरीर में दिक्कतें आनी शुरू हो जाती हैं। तो आप दूसरों का लाभ देख करके ना सही, अपने शरीर का लाभ देख करके, अपने सैनिकों का लाभ देख करके, समाज का लाभ देख करके, इसमें कोई भी किसी भी प्रकार से नुकसान तो है ही नहीं, 1% भी नुकसान नहीं है। इसमें तो सबको लाभ ही लाभ है, इसमें हानि कुछ भी नहीं है। तो आप जितना भी कर सकते हो, आप स्वयं भी करो, परिवार के सदस्यों से भी कराओ, आप अपने साथियों से भी कराओ, और जितना आप समाज में इस प्रकार का आपका कुछ लगता भी नहीं है। ये सब काम फ्री होता है। कहीं भी ब्लड डोनेट कैंप लगा हो आसपास, वहाँ जाओ, अगर नहीं लगा हो तो आप लगवाओ, 150 साथी इकट्ठे होकर के, अपने मित्र इकट्ठे होकर के लगवाओ। और जब आप ये लगवाओगे, आपको एक कार्ड भी दिया जाएगा, जिससे आप कभी भी आपको खून की आवश्यकता होगी, ब्लड की आवश्यकता होगी, आपको प्रदान कर दिया जाएगा ब्लड बैंक के द्वारा। तो आप समाज के लिए जितना भी आप कर सकते हो उतना आप प्रयास कीजिए।